Hey all dear student, most welcome all of you in BiologyTOPTECH channel. तो ऑल डियर स्टूडेंट, आज हम बात करेंगे आप सभी के जो है pharmacognosy D pharma first year D P H diploma in pharmacy first year pharmacognosy, जो आप लोग का फार्माकोग्नोसी सब्जेक्ट है, कोग्नोसी जो आप लोग का सब्जेक्ट है ये है यहाँ पे जो आपका फार्माकोग्नोसी का सब्जेक्ट है, हम इसके प्रैक्टिकल के बारे में बात करेंगे। तो चलिए हम लोग बात करते हैं यहाँ पे आप लोग को जो है डी फार्मा में, डी फार्मा फर्स्ट ईयर में जो है कितने प्रैक्टिकल करने हैं, कितने प्रैक्टिकल नहीं करने हैं, और उसी के बारे में हम आपके प्रैक्टिकल फाइल में, प्रैक्टिकल फाइल के बारे में बात करेंगे। तो यहाँ पे देख लीजिए आपको दिया गया है to study the morphological character of tulsi. तो आपका जो सिलेबस जो 2020, जो 2020 के अकॉर्डिंग जो आपका सिलेबस लागू अप्लाइड हुआ था, लागू हुआ है, उसी के अकॉर्डिंग ही आपके टीचर जो है आपके लैब में आपसे प्रैक्टिकल करवाएंगे। तो यहाँ पे जो हम उसी का पीडीएफ लेके आए ताकि आप लोग को आसानी हो, मतलब प्रैक्टिकल फाइल को नोट डाउन करने में, आप लोग को बनाने में आसानी हो। तो यहाँ पे देख लो, सबसे पहले आप लोग को करना रहेगा <coughs> to study the morphological character of tulsi. जो तुलसी होता है, जो तुलसी इसका जो है बॉटनिकल नेम जो है वासिमम, इसका जो ओ, ओ सी आई हो जाएगा, O C I M U M sanctum. तुलसी का जो बॉटनिकल नेम होता है जगह वह जो वासिमम सैंक्टम होता है। और तुलसी जो है वह लेबिएटी, लेबी ए, लेबिएटी या लैमिएसी, इसी का दो नाम है, लैमिएसी, लेबिएटी और लैमिएसी फैमिली से, फैमिली से जो है तुलसी बिलोंग करती है। तो इसी का जो है आपको सबसे पहले प्रैक्टिकल करना होगा। Then जो है to study the morphological character, morphological character of senna. तो मार्फोलॉजिकल करेक्टर जो सीना लीफ है, सीना का जो हो जाएगा, इसका जो बॉटनिकल नेम हो जाएगा वो हो जाएगा senna, C S E double N A acutifolia, acutifolia. Senna का बॉटनिकल नेम हो जाएगा एक्यूटी, सेना एक्यूटिफोलिया। तो इसका मार्फोलॉजिकल जो है, इसके लीफ का, इसके, इसका जो मार्फोलॉजिकल करेक्टर है, इसी का आपको जो है स्टडी करना है। Then आ जाता है तो study the morphological character of vinca. Vinca जो है कैथा कैथारेंथस रो, रोजियस जो है ये विंका का जो है बॉटनिकल नेम है। और लास्ट में लिखा है मेडगास्कर, मेडगास्कर पेरीविंकल लिखा रहेगा, Madagascar periwinkle, W I N K E K L E, periwinkle है जो इसका बॉटनिकल नेम होता है। Then हो जाएगा आपका जो है फोर्थ वाला, to study the morphological character of coriander, coriander sativum. तो जो कोरिएंडर होता है इसका जो है आपको ये मॉर्फोलॉजिकल करेक्टर का जो है यहाँ पे स्ट्रक्चर का जो है मतलब आपको प्रैक्टिकल फाइल में नोट डाउन करना होगा। तो यहाँ पे अलग-अलग दिए गए हैं, तो हम सबसे पहले हम आपको स्टार्टिंग से बात कर लेते हैं।
यहाँ पे जो आपका इंडेक्स है, हम इंडेक्स के थ्रू आपको जो है पाँच चार बता दिए हैं, चार पाँच। बाकी आप जो है अब हम आपको यहाँ पे दिखाते हैं, यहाँ पे देख लीजिए तुलसी का प्लांट जो है इसका डायग्राम भी यहाँ पे दिया गया है। तो आप लोग जो डायग्राम है यहाँ से जो है नोट डाउन कर सकते हैं अपने प्रैक्टिकल फाइल में। Then उसके बाद आपको जो मार्फोलॉजिकल करेक्टर एक्सपेरिमेंट लिखना है, तो यहाँ आपको ऑब्जेक्टिव में लिखना होगा to study the morphological character of tulsi. तो यहाँ पे जो जो तुलसी है उसका मार्फोलॉजिकल करेक्टर जो आप जब इसका स्टडी करने के लिए यहाँ पे ऑब्जेक्टिव में लिखेंगे रेफरेंस में जो है, तो यहाँ पे text book of pharmacognosy written by Handa S S and Kapoor V की फर्स्ट एडिशन 2001 पब्लिश्ड बाय बल्लभ प्रकाशन, पेज नंबर 170 से 172। तो रेफरेंस आप लोग उसके बाद नोट डाउन कर लेंगे। Then आप जो है बायोलॉजिकल सोर्स जो है the drug of tulsi consist of the leaf of Ocimum sanctum. जो तुलसी का <coughs> तुलसी के लिए जो ओसिमम सैंक्टम है, इसके जो लीव में जो है जो ड्रग से मतलब ड्रग उसका लीव जो है उसी के पार्ट लीव वाले पार्ट से ही ड्रग बनता है। तो यहाँ पे आपको बायोलॉजिकल सोर्स में लिखना है कि मतलब जो ड्रग है वह तुलसी के लीव से ऑब्टेंड होता है यहाँ पे जो है। Then family जो है हो जाएगा लेबिएटी या लेमिएसी, हमने अभी आपको ऊपर बताया था। Then आ जाता है केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट। तुलसी में जो केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट या प्रेजेंट क्या क्या होते हैं, वोलाटाइल ऑयल हो गया जो जीरो पॉइंट फोर से zero point eight percent, eugenol, eugenol, methyl eugenol, carvacrol और कैरोफिलम फाइलिन जो है वह वन परसेंट है, और कैरवानॉल, कैरवाकैनॉल जो थ्री परसेंट है, methyl eugenol twenty percent, eugenol जो है वह सेवेंटी परसेंट है। तो आप जब अपना फाइनल एग्जाम्स देंगे तो अगर वहाँ पे पूछ, पूछा जाता है नोट डाउन ऑन तुलसी, मतलब तुलसी पर अगर आपको नोट लिखने के लिए आता है तो आपको यहाँ पे जो है तुलसी का आपको सबसे पहले डालना क्या होगा, तुलसी ऊपर हेडिंग डालना होगा, आप डालेंगे तुलसी। Then उसके बाद बायोलॉजिकल सोर्स, तो the drug of biological मतलब तुलसी जो है कहाँ से प्राप्त हो रहा है तो उसका डालेंगे Tulsi, the drug of tulsi consist of the leaf of Ocimum sanctum, ये डाल देंगे, या फिर biological source of tulsi is Ocimum sanctum, मतलब जो बॉटनिकल नेम है वही आपको बायोलॉजिकल सोर्स में लिखना होगा कि यहीं से जो है तुलसी का जो ड्रग है वह प्राप्त होता है। Then family आपको डालना है लेबिएटी या लेमिएसी आप डालें। फिर केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट में आपको जो डालना है, जैसे यहाँ पे डाला गया, चाहे आप ऐसे शॉर्ट फॉर्म में लिख सकते हैं या फिर आप जो है पॉइंट वाइज करके लिख सकते हैं। आप अपने टाइम के अकॉर्डिंग फाइनल एग्जाम्स को मैनेज कीजिएगा। Then यहाँ पे आ जाता है मार्फोलॉजिकल कैरेक्टर। तो मार्फोलॉजिकल कैरेक्टर भी आप चाहे पॉइंट वाइज करके लिख सकते हैं, चाहे आप जो है मतलब पॉइंट वाइज करके लिखेंगे तो आपकी कॉपी भी फिल होगी, पर कॉपी आपको एक ही मिलती है, तो आपको ये भी ध्यान में रखना है। तो लेंथ जो है इसका कितना होता है, कलर क्या है, ऑर्डर क्या है, टेस्ट क्या है, शेप क्या है लीफ का, तो आपको यहाँ पे जो मार्फोलॉजिकल कैरेक्टर में बताना। Then आपका जो है तुलसी का यूज कहाँ पे होता है, तो तुलसी का यूज यहाँ पे थोड़ा सा लिखा है, बट आपको जो है फाइनल एग्जाम्स में थोड़ा मतलब डिटेल्स में लिखना, थोड़ा ज़्यादा लिखना होगा ताकि आपको अच्छे से नंबर मिल सके। Then आ जाता है रिजल्ट। तो रिजल्ट या, या, यहाँ आपको जो प्रैक्टिकल फाइल में लिखना है, जो आपको फाइनल एग्जाम में अगर तुलसी पर पूछता है नोट, तो वहाँ पे आपको रिजल्ट नहीं लिखना है, बट ये प्रैक्टिकल के प्रैक्टिकल में आपको रिजल्ट लिखना है।
Then आ जाता है आपका जो यहाँ पे सेना लीफ। तो सेना लीफ का यहाँ पे डायग्राम दिया है, आप लोग जो है नोट डाउन कर सकते हैं, या पीडीएफ जो है अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अपने Telegram channel UP polytechnic D pharma का लिंक दे देंगे, जिसको ज्वाइन करके यह पीडीएफ आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। एक्सपेरिमेंट नंबर टू जो है to study the morphological character of senna leaf. जो सेना लीफ है इसके जो लीफ का जो है मार्फोलॉजिकल करेक्टर जो है आपको स्टडी करना है। बायोलॉजिकल सोर्स में क्या हो जाएगा, it consist of dried leaflet of जो है यहाँ पे ऑफ है, थोड़ा सा आपको हम दिखा दे रहे हैं, यहाँ पे ऑफ लिखा गया है। Then तो केसिया क्यूटिफोलिया जो कि हमने अभी आपको ऊपर बताया था, बिलोंगिंग टू फैमिली लेगुमिनेसी, या जो लेगुमिनेसी जो दाल वाली फसलों वाली फैमिली है उसी से बिलोंग करती है। Then यहाँ पे आ जाता है केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट, तो मेनली केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट जो एंथ्राक्विनिन हो जाएगा, ग्लाई एंथ्राक्विनिन ग्लाइकोसाइड एक में रहेगा, sennoside A B C and D जो है इसके मेन केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट है। फैमिली लेगुमिनेसी ऊपर हमने आपको बताया है। Then आ जाता है मार्फोलॉजिकल करेक्टर में, तो लेंथ, कलर, ऑडोर जो है इसका लेंथ जो 2.5 सेंटीमीटर है, कलर जो येलोइश ग्रीन है, ऑडोर फेंट है और टेस्ट जो है स्लाइट बिटर है। और शेप जो है लेंसियोलेट, जो लेंसियोलेट का मतलब होता है कि लीफ का शेप जो भाला नुमा हो, ऐसे जैसे हम यहाँ पे आपको डायग्राम दिखा रहे हैं, तो ऐसे जो इसका जो नुकीला एंड होगा ये जो भाला नुमा है, तो इसी कारण इसको जो लेंसियोलेट इसकी लीफ का शेप होता है। जो लीफ का टाइप होता है वह कंपाउंड लीफ होती है, वेनेशन जो है रेटिकुलेट टाइप का वेनेशन प्रेजेंट होता है लीफ में। यूजेज क्या है, senna leaf is well known for its laxative nature, it causes irritation for large intestine, या लार्ज इंटेस्टाइन में जो है इरिटेशन को काज करता है। Then यहाँ पे रिजल्ट में आपको लिखना the morphological character of senna leaf has been studied. आपके टीचर जो प्रैक्टिकल करवाएंगे आपको जो है लैब में ले जाके, तो आप उसके अकॉर्डिंग इसमें से जो है जो मैच करेगा आप नोट डाउन कर सकते हैं, आपको उसमें हेल्प मिलेगी। बाकी जो है आपके टीचर रेफरेंस कहाँ से देते हैं, आपको प्रैक्टिकल कौन कौन सा कराए, तो आप प्रैक्टिकल तो यही सभी करवाएंगे क्योंकि सिलेबस के अकॉर्डिंग यह प्रैक्टिकल हुआ है, तो आप लोग को प्रैक्टिकल लिखने में आसानी होगी, इसलिए हमने यह वीडियो जो है प्रिपेयर कर दिया है। तो यहाँ पे जो थर्ड वाला प्रैक्टिकल है, यहाँ पे बिंका जो है, बिंका जो है और जो है तुलसी, ये सभी मेन एग्जाम्स में जो पूछे जाते हैं। तो यहाँ पे बिंका जो है इसका बायोलॉजिकल सोर्स जो है कैथारेंथस रोजियस जो है, तो थोड़ा हमने शायद वहाँ पे मिस्टेक कर दिया, कैथारेंथस रोजियस जो है बिंका का बॉटनिकल नेम है। केसिया क्यूटिफोलिया जो है वह उसका सही है, पर मैंने उसका अनदर नेम ये भी बता दिया था तो थोड़ा मिस्टेक हो गया है। बाकी सब सही है, आप लोग जो यहाँ पे देख सकते हैं। ऐसे ही आपको जो है प्रैक्टिकल फाइल प्रिपेयर करनी है। Then यहाँ पे आ जाता है कोरिएंडर। तो एग्जाम्स में जो है एग्जाम के लिए फाइनल एग्जाम या सेशनल एग्जाम के लिए आप लोग जो है ginger, ginger, coriander, fennel, benzoin and जो है क्लोव तुलसी एसाफोइटिडा। बाकी हम अनदर वीडियो में आपको बताएंगे और जो आगे भी अभी दिखेंगे तो हम उसको भी बता देंगे आपको। जो वो जो है सेशनल एग्जाम्स के लिए और फाइनल एग्जाम्स के लिए आपको नोट डाउन कर लेना है, मतलब जो है रेडी कर लेना है, जिससे आप पेपर में राइट डाउन करके अच्छे से नंबर जो गेन कर सके, तो आप लोग को कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो यहाँ पे देख लीजिए फेनल का जो है commissural commissural surface of mericarp of fennel, fennel जो है इसका जो कमिस्यूरल सरफेस यहाँ पे दिया है, तो इसका जो आपको जो प्रैक्टिकल में लिखना रहेगा तो आप यहाँ से जो है डाउन नोट डाउन कर सकते हैं। इसमें भी जो केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट है, वोलाटाइल ऑयल है, इथेनॉल है, फेंकोन है, जो है यहाँ पे फोर फोर से पाँच मतलब फोर टू फाइव परसेंट जो है वोलाटाइल ऑयल है, फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट जो है इथेनॉल है, फेंकोन जो है एट्टीन टू ट्वेंटी परसेंट है। तो आप लोग जो है नोट डाउन कर सकते हैं। बाकी हम और आपको बता दे रहे हैं कि मेन एग्जाम्स के लिए और फाइनल सेशनल एग्जाम्स के लिए आप लोग का क्या इंपॉर्टेंट है। तो कार्डेमॉम जो है यह भी एग्जाम्स में पुटअप किया जाता है। कार्डेमॉम पर नोट जो है इसका यूज आपसे पूछा जाएगा, जो है बायोलॉजिकल सोर्स ऐसे पेपर में आपसे पूछा जाएगा जो है बायोलॉजिकल बायोलॉजिकल सोर्स, जितने भी यहाँ पे आपको पढ़ना प्लांट के बारे में बायोलॉजिकल सोर्स पूछा जाएगा, उसका ड्रग्स का प्राप्त कहाँ से हो रहा है और जो इसका केमिकल केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट, यही तीनों आपको जो है रेडी करना है, केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट और जो है यूज, इनके जो है यूजेज पूछे जाएंगे, केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट पूछे जाएंगे और जो है बायोलॉजिकल सोर्स ये प्राप्त कहाँ से होते हैं। जैसे अगर आपको तुलसी पे लिखना हुआ तो आप लोग को यही लिखना होगा, इनका बायोलॉजिकल सोर्स लिख दीजिएगा, फैमिली लिख दीजिएगा। अगर आपको सिनानिम्स तुलसी किस फैमिली से बिलोंग कर रही है इसको जो आप लोग नोट नोट डाउन कर दीजिएगा। सिनानिम्स आप जब पढ़ेंगे अपने मैटर को, जो किताब होगा आपके पास, तो उसमें सिनानिम्स दिया होगा उसको लिख दीजिए। जैसे तुलसी का सिनानिम्स जो हो जाएगा, तुलसी का सिनानिम तुलसी एक हो जाएगा और एक हो जाएगा हॉली बेसिल, हॉली बेसिल। तो इतना ही आपको लिखना है, बायोलॉजिकल सोर्स लिख देना है, फैमिली लिख देना है और मार्फोलॉजिकल करेक्टर अगर वहाँ पे पूछता है तो मार्फोलॉजिकल करेक्टर आप, अगर आपको याद है तो आप लोग ये भी लिख दीजिएगा। पर मेन जो होता है बायोलॉजिकल सोर्स होता है, केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट हो गया, फैमिली हो गया और जो है यूज। ये इतना आपको जो है मेन एग्जाम्स के लिए, फाइनल एग्जाम्स के लिए और सेशनल एग्जाम्स के लिए रेडी करना आवश्यक है, नेसेसरी है। तो आप लोग ज़रूर से ज़रूर रेडी कर लीजिएगा, जिससे आपको जो है कोई प्रॉब्लम ना हो। तो ईसा पैगुला जो है यह भी एग्जाम्स में पुटअप किया जाता है। ये सभी इंपॉर्टेंट है जितना हम आपको बता रहे हैं। Then यहाँ पे आ जाता है नेक्स्ट जो हो जाएगा वो हो जाएगा डिजिटैलिस। ये तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये जो मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट, क्योंकि ये कार्डियोटॉनिक, ये जो है कार्डियोटॉनिक है, कार्डियोटॉनिक ड्रग्स के लिए उपयोग किया डिजिटैलिस। जो डिजिटैलिस में मेन केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट होते, केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट जो होते हैं डिजिटॉक्सिन, डिजिटैनिन, डिजिटैनिन, डिजिटॉक्सिन और जो है डिजिटॉक्सीजेनिन ऐसे कुछ करके, या डिजी डिजिटॉक्सीजेनिन ऐसे कुछ करके होता है। आप लोग बुक में देख लेंगे तो आपको क्लियर हो जाएगा। थोड़ा हमको जो यहाँ पे रिमेंबर होने में प्रॉब्लम हो रही, तो ऐसे ही होता है क्योंकि यहाँ पे कई सारे ड्रग्स हैं, आप लोग खुद जब याद करेंगे तो आपको खुद प्रॉब्लम होगा, इसका उसमें मैच हो जाएगा, कहीं उसका उसमें मैच हो जाएगा, तो घाल मेल ना हो, इसलिए अच्छे से याद कीजिएगा। एक एक ड्रग्स को जो है इतना क्लियरली याद कीजिएगा कि आपको एग्जाम में लिखने में प्रॉब्लम ना हो। तो डिजिटैलिस जो है, डिजिटैलिस परप्यूरिया जो है इसका बॉटनिकल नेम है, यहाँ से जो है ऑब्टेंड होता है डिजिटैलिस लीव। या जो है फैमिली स्क्रोफुलोरेसी से जो है बिलोंग करता है। केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट क्या है, digitalis contain two to forty five percent mixture of both primary and secondary cardiac glycoside. तो यहाँ पे प्राइमरी देखो यहाँ पे दिया होगा ग्लाइको जिटैलॉक्सिन दिया है और यहाँ पे परप्यूरिया ग्लाइकोसाइड है, परप्यूरिया ग्लाइकोसाइड भी लिखा गया है। Then यहाँ पे जो है मार्फोलॉजिकल करेक्टर दिए हैं। अब बात कर लेते हैं नेक्स्ट की, तो अर्जुना, अर्जुना भी जो है एग्जाम्स में पुटअप किया जाता है। अर्जुना यह भी जो है एंटी हाइपरटेंसिव है, मतलब जो है anti hypertensive, hyper anti anti hypertensive drugs है जो है। तो यहाँ पे जो आप लोग आयुर्वेदिक ड्रग्स के बारे में पढ़ेंगे। Then यहाँ पे आ जाता है गोखरू। गोखरू जो डायूरेटिक्स है, डाई अगर पूछा जाए किसी डायूरेटिक्स आयुर्वेदिक मेडिसिन का नाम बताइए, मतलब प्लांट का, तो गोखरू बताइए। गोखरू से जो है या जो है डायूरेटिक्स है जो कि यूरिन यूरिनरी रिलेटेड जो यूरिनरी सिस्टम रिलेटेड प्रॉब्लम होता है उस पर जो है एक्ट करता है, कार्य करता है, उसके लिए दिया जाता है। Then यहाँ पे आ जाता है पुनर्नवा। तो पुनर्नवा भी जो है डायूरेटिक्स फैमिली से बिलोंग करता है। फैमिली नहीं, जो डायूरेटिक्स वाले ड्रग्स, जो डायूरेटिक्स ड्रग्स की कैटेगरी है उसी से पुनर्नवा भी बिलोंग करता है। Then आता है यहाँ पे जो है, तो और हम आप, आप चलिए हम और आपको नेक्स्ट पीडीएफ में दिखा दे, देते हैं जो और अनदर जो है आपको पढ़ना है। तो जैसा कि, तो जैसा कि हमने जो है पुनर्नवा वहाँ पे आप सभी को बताया, फिर पुनर्नवा, पुनर्नवा का जो यहाँ पे आपको जो है मार्फोलॉजिकल करेक्टर का स्टडी करना है। तो इसमें जो रेफरेंस दिया फिर बायोलॉजिकल सोर्स जो है it consist of fresh and well as dried herb known as Boerhavia diffusa, या जो बोरहैविया डिफ्यूजा जो इसका बॉटनिकल नेम है यहाँ से ऑब्टेंड किया जाता है। फैमिली क्या हो जाएगा इसका, जो फैमिली निक्टाजिनेसी या जो निक्टाजिनेसी फैमिली से बिलोंग करता है। तो पुनर्नवा जो है एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, जो हम ऊपर बताएं वही सभी इंपॉर्टेंट है, आप लोग वही जो है याद कीजिएगा और आपको एग्जाम में वो लिखने में आसानी भी होगी और एग्जाम में वही आपके जो पूछे जाएंगे। यहाँ पे अगार थ्रेड दिया है तो अगार जो है एग्जाम्स में पुटअप नहीं किया जाता है, पर यहाँ पे प्रैक्टिकल में अगर आपको लोग को करवाते हैं आपके टीचर लैब में तो आप लोग यहाँ से नोट डाउन कर सकते हैं। तो हम नेक्स्ट ड्रग की बात करते हैं। यहाँ पे जिंगर, जैसे कि जिंगर दिया तो जिंगर जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम्स के लिए, जो है जिंगर जो है पेपर में पूछा जाता है। तो इसका जो मेन केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट है जिंजीबेरॉल, जिंजी बेरॉल, जिंजीरोन, जिंजीरोन, ये सभी आपको केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट याद करने होंगे पेपर में लिखने के लिए। तो जैसा कि आप लोग को पता है जिंगर जो जिंगीबेरेसी फैमिली से बिलोंग करता है, जो हल्दी वाला फैमिली उसी से बिलोंग करता है। इसका नाम जो बॉटनिकल नेम हो जाए जिंगबर ऑफिसिनेल बॉटनिकल नेम हो जाएगा। फैमिली जो हो जाएगा जिंगीबेरेसी। तो यह जो कहाँ से प्राप्त है, जो ड्राइड राइजोम, ड्राइड राइजोम से जो है प्राप्त होता है जिंगर। हल्दी भी इसी फैमिली से बिलोंग करता है, जिसका बॉटनिकल नेम जो है हल्दी का जो है कुरकुमा लोंगा। हल्दी का बॉटनिकल नेम जो कुरकुमा लोंगा होता है। यह भी जो जिंगीबेरेसी फैमिली से बिलोंग करता है। हल्दी में जो मेन केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट होते हैं वह कुरकुमिन, कुरकुमिन जो है हल्दी का मेन केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट होता है। Then यहाँ पे जो है आपका नेक्स्ट आ जाएगा नटमेग। तो नटमेग जो पेपर में कभी कभी पूछा जाता है, पर ये भी याद कीजिए कोई इंपॉर्टेंट नहीं है, वही जो ऊपर बताएं आप लोग वही ज़रूर याद कीजिए, क्योंकि आप लोग के पेपर के लिए वो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। राउल्फिया सर्पेंटाइना यह जो है एक हाइपरटेंसिव ड्रग है, मतलब जो है हाइपरटेंसिव, हाइपरटेंसिव ड्रग्स है। राउल्फिया जो है राउल्फिया सर्पेंटाइना, राउ राउल्फिया सर्पेंटाइना से जो है ऑब्टेन्ड होता है। राउल्फिया सर्पेंटाइना से जो है रिसर्पाइन, रिसर्पाइन जो है केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट है इसके, तो अभी हम आपको दिखा देते हैं। राउल्फिया जो कंसिस्ट होता है dried root of the plant known as Rauwolfia serpentina. It is collected from three to four year old plant along with bark. इसका जो बार्क से जो है इसकी मेडिसिन रेडी की जाती है, मतलब प्रिपेयर की जाती है। यह फैमिली एपोसाइनेसिस से बिलोंग करती है। Then इसके जो केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट हो जाएंगे तो इसमें जो है indole alkaloid, indoline alkaloid, indoline alkaloid, oxy indole और जो है स्यूडो इंडोल जो है इसमें प्रेजेंट होते हैं। इसके जो मेन केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट है रिसर्पाइन है, सर्पेंटाइन हो जाएगा, रिसर्पाइन हो जाएगा और जो है रिसिनामाइन, रिसी रिसिनामाइन, ये जो है इसके मेन केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट हैं। Then यहाँ पे आप लोग को जो नेक्स्ट हम बता दें, यहाँ पे जो है ब्लैक पेपर, ब्लैक पेपर भी एग्जाम्स में पुटअप किया जाता है, तो राउल्फिया ब्लैक पेपर ये सब आप लोग रेडी कर लीजिएगा। बाकी हम एक आप लोग को जो नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे, यहाँ पे क्लोव दिया गया है जो लॉन्ग है, लॉन्ग के बारे में तो वीडियो बहुत लॉन्ग हो जाएगा और आपको भी थोड़ा बोरिंग लगेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आप लोग को पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करके आप लोग इस पीडीएफ को जो है नोट डाउन कर सकते हैं। तो यहाँ पे धतूरा दिया, धतूरा भी आप लोग याद कर लीजिएगा, ये जो है एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। बाकी हम इसका जो पीडीएफ है तीन पार्ट में अपलोड करेंगे, क्योंकि एक में पीडीएफ नहीं बन पाया। तो सिनकोना, सिनकोना जो है इसका भी जो बॉटनिकल नेम है, सिनकोना का जो है बॉटनिकल नेम यहाँ पे थोड़ा सा हमको कन्फ्यूजन हो रहा है, सिनकोना कैलिसाया, सिनकोना कैलिसाया यहाँ पे दिया गया है, बट हम आपको एक और बता देते हैं, हमें याद आ गया है। सिनकोना कैलिसाया, जैसे यहाँ पे सिनकोना लिखा है तो इसका एक बॉटनिकल नेम होता है cinchona lead J E R I A N A, cinchona ledgeriana इसका बॉटनिकल नेम है। इसका कम से कम तीन चार या छः बॉटनिकल नेम है। तो आप लोग अगर ज़्यादा से ज़्यादा लिखेंगे तो और आप लोग जो पेपर में ब्लैक पेन से लिखेगा, जाके हाईलाइट में जाके टीचर्स तुरंत देखे, तुरंत आपको नंबर दे दे वहाँ पे। तो पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो आप लोग ज्वाइन करके जो है चैनल को, मतलब जो है लिंक को ज्वाइन करके टेलीग्राम चैनल के जो पॉलिटेक्निक डी फार्मा है डाउनलोड कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में डियर स्टूडेंट।